आज हमारे दो भाइयों की तिलक है। डेकोरेशन स्टार्ट हो चुकी है। यहाँ पर डेकोरेशन पूरी हो चुकी है और गेस्ट भी आ चुके हैं। हर तरफ खुशी का माहौल है। क्या आपने कभी गांव की शादी देखी है? मैं यूपी के एक छोटे से गांव में रहती हूँ। ये मेरा फर्स्ट ब्लॉग है। मैं आप सभी यूट्यूब फैमिली का स्वागत करती हूँ। ओ नो, इस फंक्शन के बीच बारिश हो गई। अब क्या होगा? फिर भी सब एंजॉय करने में लगे हुए हैं और बारिश के ख़त्म होने का वेट कर रहे हैं। प्रिया दी भी तैयार होके आ चुके हैं। अब फाइनली हमारे भैया जी तिलक पूजन के लिए बाहर निकल रहे हैं। एक्चुअली दो भाइयों की तिलक है, इसलिए बड़े Bhaiya ki Tilak पहले होगी, उसके बाद छोटे Bhaiya ki Tilak होगी। वैसे आप लोगों में से कितने लोगों की शादी हो चुकी है और आप लोग तिलक फंक्शन में कभी जा चुके हैं, ये ज़रूर बताइएगा। खुशी के इस माहौल पर मेरे आदरणीय सर जी भी आए हैं और हमारी प्यारी सी प्रिया दी की सेल्फी भी स्टार्ट हो चुकी है। हर तरफ जगमग जगमग सा माहौल हो चुका है। ओ नो, पसीने ने मेरा पूरा मेकअप ख़राब कर दिया है। छोटी छोटी बच्चे कितनी खुश हैं, सब बिजी लग रहे हैं। गांव की औरतें गाना गाने में लगी हुई हैं। दूसरे तिलक फंक्शन के लिए मैं रेडी हो चुकी हूँ और ये है मेरी आउटफिट। मेरी प्यारी तीनों सिस्टर्स, मेरे प्यारे भैया जी की एंट्री हो रही है और अब हमारे भैया जी जा रहे हैं तिलक पूजन के लिए और यहाँ पर वो बैठ चुके हैं पूजन के लिए। वाह, काफ़ी रात हो चुकी है। अरे वाह, उधर तो डांस हो रहा है। दीदी भैया थक चुके हैं और थक कर बैठ चुके हैं। आइए हम गेस्ट की ओर चलते हैं। पर कुछ भी हो जाए, एक चीज़ तो कहेंगे ही कि भैया जी इस कुर्ते में बहुत ही प्यारे लग रहे हैं। वैसे ये कलर बहुत प्यारा है। थोड़ा दी लोगों के साथ सेल्फी ले लेती हूँ। हम्म, प्यारे तो लग रहे हैं हम दोनों। आइए हम गांव की लड़कियों की ओर चलते हैं। वाह, प्यारी प्यारी सुंदर सुंदर लड़कियां। चलिए भोजन करते हैं। खाने में क्या-क्या बना है? ओ, साक्षी दी और संध्या दी। अरे प्रिया दी कहाँ चले गए? ओ वो रही, पटाखे जला रहे हैं। आज से एक दिन पहले का माहौल, हमारे घर में पूजा थी और हम साथ में मिलकर हवन और पूजन कर रहे थे। गांव की सारी औरतें भी आई हुई थी और वो माहौल तो बहुत ही प्यारा था। हमने मिलकर आरती भी की। पापा और प्रिया दी ने आरती गाई। वैसे सब आरती गा रहे थे और हमने बहुत एंजॉय किया। Thank you so much कि आप पूरे वीडियो तक हमारे साथ बने रहे।